Hey guys welcome back to my channel. इस वीडियो में आज मैं आपको बताने वाला हूँ कि हम टू लाइंस का यूज़ करके ओनली टू लाइंस का यूज़ करके किस तरह से आउटलाइन को ड्रॉ कर सकते हैं। ओनली सिर्फ टू लाइंस का ही हम इसके अंदर यूज़ करने वाले हैं। एंड गाइस जो ये मेथड मैं आपको बताने वाला हूँ, ये मेथड बहुत ज़्यादा ईजी है। इससे ईजी मेथड मुझे आज तक और कोई नहीं लगा। एंड जो आप ग्रिड मेथड यूज़ करते हो उससे तो बहुत ज़्यादा ईजी है। एंड आउटलाइन बनाने के लिए बेसिक बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। एंड ये बहुत ज़्यादा अच्छा है जिससे कि आप अपनी आउटलाइन को बना सकते हो बहुत ज़्यादा इजी तरीके से। ओनली टू लाइंस का हम यूज़ करेंगे। एंड मैंने इस वीडियो में आपको फुल्ली अच्छी तरह एक्सप्लेन करा है, बिल्कुल बढ़िया तरह, बिल्कुल ए टू जेड चीज़ मैंने आपको इसके अंदर बताई है कि किस तरह से हम इस तरह का यूज़ करके आउटलाइन को बना सकते हैं। एंड और कुछ तो है नहीं, बस ओनली टू लाइंस का यूज़ करेंगे गाइस, ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। एंड अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना, बेल आइकन को ऑन ज़रूर कर लेना एंड कमेंट ज़रूर करना एंड वीडियो को लाइक ज़रूर करना। मैं ऐसे ही आर्ट रिलेटेड वीडियो अपने चैनल पर डेली अपलोड करता रहता हूँ। तो चलिए अभी मैं आपको बता देता हूँ। चलिए।
तो गाइस इस आउटलाइन को बनाने के लिए मैंने देखिए एक प्रिंट पेपर ले लिया है एंड इस प्रिंट पेपर पर मैं ऐसी टू लाइंस बनाऊंगा। देखिए इस तरह की टू लाइंस मैं ड्रॉ कर लूँगा, हॉरिजॉन्टल एंड वर्टिकल लाइंस मैंने ड्रॉ कर ली है। एंड गाइस ये मैंने टेढ़ी लाइन ड्रॉ करी है थोड़ी, क्योंकि ये फोटोग्राफ थोड़ी टेढ़ी थी। एंड यही इसी मेथड का यूज़ करके मैं पेपर पर सेम इसी तरीके से बिल्कुल सेम आउटलाइन ड्रॉ करूँगा, आगे कम और पीछे कम। एंड जहाँ पर ये आइज़ है उसी हिसाब से आइज़ को बनाना स्टार्ट करूँगा। आप देखिए मैंने आइज़ को बनाना स्टार्ट कर दिया है। बिल्कुल जिस तरह से इस रेफरेंस फ़ोटो आपको सामने दिख रही है सेम इसी तरह से मैं यहाँ पर बनाऊँगा। एंड आप भी इस तरह से प्रिंट पेपर ले सकते हो जिससे आपको बहुत ज़्यादा इजी हो जाएगा बनाना। उसके बाद मैं यहाँ पर ये जो इसकी नोज़ है इसको बनाऊँगा। देखिए एंड मेरे से यहाँ पर थोड़ी गड़बड़ हो गई तो मैं इसको इरेज भी कर लूँगा। एंड आप भी इरेज कर सकते हो गाइस, कोई घबराने की बात नहीं है कि हम इरेज नहीं करेंगे, ये है वो है, ऐसी कोई बात नहीं होती। एंड उसके बाद मैंने इसको इरेज करा एंड अच्छी तरह से मैंने इसको बनाया। एंड गाइस जो ये लाइन है आप इसकी हेल्प से मेज़र ले सकते हो। मेज़र कर कर के अगर आपको मेज़र करना आना चाहिए, बस आपकी मेज़र पावर जितनी बढ़िया होगी उतनी अच्छी आप आउटलाइन को ड्रॉ कर सकोगे।
आपकी मेज़र पावर में डिपेंड करती है इसके अंदर एंड आपको फ़ोटोग्राफ को अच्छे से मेज़र करना है। एंड उसी तरीके से सेम आप देख सकते हो, मैं यहाँ पर वो ड्रॉ कर रहा हूँ दूसरी आई। दूसरी आई को मैं ड्रॉ कर रहा हूँ, आप देखिए सेम तरीके से। देखिए मैं जहाँ पर ये लाइन थी, लाइन के ऊपर नीचे जिस तरह मैंने लाइन लगाई थी उसी तरह से मैं ड्रॉ करूँगा। आप देखिए मैं सेम वैसे ही ड्रॉ कर रहा हूँ एंड आप देखिए ड्रॉ भी होने लग गया है थोड़ा थोड़ा एंड नीचे भी मैं उसी तरह से ड्रॉ करूँगा, आप देख लीजिए। एंड गाइज ये जो इसको बनाना बहुत ज़्यादा इजी है। अगर आप इस मेथड का यूज़ करके आउटलाइन को बनाओगे तो आपकी आउटलाइन डेफिनेटली बहुत अच्छे से ड्रॉ हो पाएगी। एंड गाइज आपको इस मेथड का यूज़ करने के लिए प्रैक्टिस की ज़रूरत बहुत करनी पड़ेगी। बिना प्रैक्टिस के तो आपसे आउटलाइन ऐसी भी नहीं बनेगी, चाहे आप कोई सा भी तरीका आजमा लीजिए, कोई सा मेथड आजमा लीजिए, प्रैक्टिस नहीं कर रखी तो आउटलाइन बन ही नहीं सकती, ये चीज़ है। और मेज़र पावर बहुत अच्छी होनी चाहिए। आपको मेज़र करो फोटोग्राफ को हिसाब से, देखिए जिस तरह से मैं मेज़र कर रहा हूँ, मैं आपको समझा भी रहा हूँ। देखिए ये तीत है, मैं लाइन के यहाँ पर जितना कम है और ज़्यादा है उसी हिसाब से मैं मेज़र कर करके आपको बता रहा हूँ बहुत अच्छी तरीके से। एंड यहाँ पर आप थोड़ा अंदाज़ा भी लगा सकते हो। एंड जैसे कि आप देख सकते हो फोटोग्राफ में तीत और लिप्स थोड़े अच्छे से प्रिंट नहीं हुआ था, तो फिर मैंने अपने हिसाब से ड्रॉ कर लिए। लेकिन आप प्रिंट करवाओगे तो उसमें अच्छा होगा, तो इसलिए आप अच्छे ड्रॉ कर पाओगे। एंड गाइज ऐसा नहीं है कि आप प्रिंट में से ही ड्रॉ कर पाओगे, ऐसा नहीं, फ़ोन में से भी ड्रॉ कर सकते हो आप ऐसी आउटलाइन। मैं जल्दी फ़ोन में का ट्यूटोरियल भी आपको ला दूंगा। एंड उसके बाद हम यहाँ ऊपर आएंगे, हेड बनाएंगे इसका, फोरहेड। यहाँ पर भी आपको कुछ नहीं करना, सिंपल है, बस इस तरह से आप ड्रॉ करिए, मेजर करके आप देख सकते हो। ये जो ऊपर के ये हेयर हैं, हेयर जो ये है, ये यहाँ पर आ रहे हैं इसके आई बॉल पे। मैंने वहाँ पर लाइन भी लगाई है ताकि आपको अच्छे से समझ आए। तो उसी तरीके से मैंने मेज़र कर करके बनाया है। उसके बाद यहाँ पर मैं बना रहा हूँ, देखिए इसका ईयर। एंड ईयर बहुत सिंपल तरीके से बना रहा हूँ मैं, बिल्कुल हल्का हल्का मेज़र कर रहा हूँ, उसको ज़्यादा नहीं कर रहा। देखिए उसके बाद मैं ड्रॉ कर लूँगा यहाँ पर हेयर्स। हेयर देखिए मैंने ड्रॉ कर लिए हैं। एंड देखिए मैंने हेयर ड्रॉ कर लिए हैं, पर अब मैं बियर्ड ड्रॉ करूँगा इसकी। एंड जिस तरह से मैंने मेज़र कर कर के बियर्ड ड्रॉ करी थी, सॉरी हेयर ड्रॉ करे थे, उसी तरह से मैं मेज़र कर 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 बियर्ड भी ड्रॉ कर लूँगा। एंड गाइस बियर्ड को ड्रॉ करना भी बहुत ज़्यादा इजी है, कुछ भी नहीं है गाइस इस तरह की आउटलाइन को ड्रॉ करना।
बहुत ज़्यादा ईजी है। एक आपको प्रैक्टिस तो गाइस ज़रूर करनी पड़ेगी, बिना प्रैक्टिस के तो बिल्कुल नहीं हो पाएगा, काम नहीं चलेगा। प्रैक्टिस करिए बहुत ज़्यादा, प्रैक्टिस करोगे तो आप डेफिनेटली आउटलाइन बना पाओगे। एंड गाइस ये मैंने आपको सिर्फ बेसिक बताया है, बिल्कुल अच्छी तरह नहीं बताया। एंड इस आउटलाइन को ड्रॉ करने में मुझे पूरे थर्टी मिनट लगे थे। एंड अगर आप इसी मेथड का यूज़ करके मैं ज़्यादातर ड्रॉ करता हूँ, आप देख सकते हो मैं ग्रिड मेथड ज़्यादा यूज़ नहीं करता। एंड इसको फिर हम इरेज कर लेंगे सिंपल। एंड इसी मेथड का यूज़ करके मैं ज़्यादातर ड्रॉ भी करता हूँ, जैसे कि आपको पता है। तो आज की वीडियो के लिए बस इतना ही। मैंने आपको जो है बताया, I hope आपको बहुत अच्छी तरह समझ आया होगा। मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देना एंड बेल आइकॉन को ऑन ज़रूर कर लेना। आज की वीडियो के लिए बस इतना ही, मिलेंगे अगली वीडियो में, अब तक के लिए बाय।